Hello friends, this is Nivedita and welcome back to my channel niviKiRasoi. You can follow me on Instagram and Facebook through the link in the description box.
So friends, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और सूजी का ये टेस्टी नाश्ता। इसका कोई नाम नहीं है दोस्तों, हमने कुछ नया ट्राई किया है और खाने के बाद हमें काफ़ी अच्छा लगा, तो हमने सोचा आपके साथ शेयर ज़रूर करना चाहिए। तो वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर तीन से चार मीडियम साइज़ के आलूओं को अच्छे से छील कर ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं टमाटर और प्याज। प्याज और टमाटर बिल्कुल बारीक कटे हुए होने चाहिए, तो एक से दो टमाटर और दो से तीन प्याज आप ले लीजिए। शिमला मिर्च हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। एक बड़ी साइज़ की शिमला मिर्च हमने एकदम बारीक काट ली है और इसमें डाल दी है। हाथों को अच्छे से धोकर हम सभी सब्जियों को अच्छे से मिला लेंगे इस तरह से। और अब हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं नमक, तो स्वाद अनुसार नमक आप डाल दीजिए लगभग एक चम्मच। और नमक के साथ सब्जियों को बहुत ही अच्छे से मिला दीजिए। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं सूजी, तो एक कप सूजी हम यहाँ पर ले रहे हैं और सूजी आपको एक साथ नहीं डालना है, पहले आधी सूजी डाल देनी है, उसके बाद मिलाने के बाद आधी सूजी डाल देनी है। तो ये देखिए इस तरह से सूजी के साथ आप सब्जियों को बहुत ही अच्छे से मिला लीजिए। अब हमें करना क्या है कि हमें इसको रखना है रेस्ट पर, तो लगभग दस मिनट के लिए आप रेस्ट पर रख दीजिए ढककर इसी तरह से। तो लगभग दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो मसालों में हम सबसे पहले ऐड कर रहे हैं लाल मिर्च पाउडर, तो एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला, जीरे डाल दिए हैं हमने इसमें, एक चौथाई चम्मच अमचूर पाउडर डाल दिया है। नमक हमने पहले ही डाल दिया था, तो बाकी के मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मसालों के साथ हम इस तरह से बहुत ही अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हमें करना क्या है कि हमें हाथों से इस तरह से लड्डू बना लेने हैं बड़े-बड़े साइज़ के। सभी आपको एक साथ बना के रख लेने हैं। उसके बाद हम इनको तवे पर फ्राई करेंगे। ये देखिए इस तरह से सभी हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं और तवे को हमने गैस पर चढ़ा दिया है स्लो फ्लेम पर। हमें करना क्या है कि थोड़ा सा तेल लेकर इस तरह से पूरे तवे पर स्प्रेड कर देना है और जो लड्डू टाइप का हमने बनाया था उसको तवे पर इस तरह से डाल के ऐसे दबा देना है और टिक्की टाइप की हमें बना लेना है। ये देखिए जितना ज़्यादा आप दबा सकें, जितना पतला कर सकें आप कर सकते हैं।
अगर आपका तवा बड़ा है तो आप एक साथ तीन या चार टिक्की को भी सेंक सकते हैं। ये देखिए, क्योंकि हमने यहाँ पर कच्चे आलू और कच्ची सूजी का इस्तेमाल किया है तो इनको सेंकने में बिल्कुल जल्दबाजी मत कीजिएगा दोस्तों। आप स्लो फ्लेम पर ही इनको कम से कम पाँच से दस मिनट तक के लिए अच्छे से सेकने दीजिएगा, जिससे कि ये कच्चे ना लगें। तो ये देखिए, हमने भी सभी टिक्कियों को इसी तरह से सेंक लिया है। ये गरम गरम सूजी और aloo ka nasta दोस्तों आप सॉस के साथ सर्व करें, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप चाहें तो अपनी कोई पसंदीदा चटनी भी बना सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम जल्दी ही हाजिर होंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।